गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो आज से हम लोग डिस्कस करना शुरू करेंगे इलेवेंथ के फिजिक्स का यूनिट फोर, जिसमें चैप्टर्स पढ़ने हैं आपको, वर्क पढ़ना है, एनर्जी और पावर। तो ये तीन टर्म जो देख रहे हैं, वर्क, एनर्जी और पावर, ये तीन टर्म कुल मिलाकर समझें कि एक एक चैप्टर्स हैं। वर्क यहाँ पर एक चैप्टर समझें, एनर्जी एक चैप्टर समझें एंड then power. तो आज से शुरुआत करेंगे हम लोग तो लेक्चर नंबर वन से, ठीक। इसी तरह से सीरियल नंबर से लेक्चर्स जैसे जैसे टॉपिक्स हैं सिलेबस में उसी तरह से एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो आइए सबसे पहले डिस्कस करते हैं हम लोग वर्क चैप्टर से। हाँ, वर्क चैप्टर में हमें पढ़ना क्या क्या है। सबसे पहले कि वर्क क्या है, वर्क कब होगा और वर्क किन फैक्टर्स पे निर्भर करता है, ये चीज़ें पढ़ लेंगे। फिर वर्क जितने भी फैक्टर्स पर निर्भर करता है एक एक करके डील करेंगे। वर्क का नेचर डील करेंगे, वर्क के यूनिट्स, फिर वर्क के डायमेंशंस, है ना, सब डील करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि वर्क क्या होता है, वर्क किसे कहते हैं, कार्य का होना या कार्य करना किसे कहते हैं। हाँ, तो वर्क कहें या वर्क डन कहें, तो वर्क या वर्क डन किसे कहेंगे। तो सबसे पहली बात कि कार्य या किया गया कार्य। तो कहने का क्या मतलब हुआ कि यदि कोई ऑब्जेक्ट, यदि किसी ऑब्जेक्ट पर, कोई भी ऑब्जेक्ट समझिए कि मान लें कि अर्थ सरफेस है, हाँ मान लें अर्थ सरफेस है और यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है, हाँ जो भी मास हो इसका एम, मान लीजिए कि इसका मास एम है। यदि ये ऑब्जेक्ट यहाँ प्लेस्ड है अर्थात अभी ये क्या है, बिल्कुल रेस्ट में है, ठीक। तो अर्थ तो इस पे फोर्स लगा ही रही है, gravity force F equal to M G, ये ग्रेविटी है। Mass of this object G is the acceleration due to gravity. यदि इस ऑब्जेक्ट को इसके ओरिजिनल पोजीशन से डिस्प्लेस करना हो, चाहे आप इधर डिस्प्लेस करें, चाहे आप इस दिशा में डिस्प्लेस करें, चाहे ऊपर डिस्प्लेस करें, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्वांटिटी है, उसका डायरेक्शन तय है, इनिशियल टू फाइनल पोजीशन। तो इस ऑब्जेक्ट को डिस्प्लेस करने के लिए फोर्स लगाना होगा। कितना फोर्स लगाना होगा ताकि ये डिस्प्लेस होने लगे, इसका इनर्शिया से ये बाहर आए। तो जितना ये फोर्स लग रहा है इस पर, ये देख रहे हैं, इस पे इतना बल लगाया जाए कि इस जो इनर्शिया ऑफ रेस्ट में इसका इनर्शिया टूट जाए, यानी कि एक इम्बैलेंस फोर्स लगाना होगा, अनबैलेंस एक्सटर्नल फोर्स लगाना होगा। बाहर से इस पे इतना बल लगाया जाए कि ये ऑब्जेक्ट में, ये ऑब्जेक्ट विरामावस्था से ये, ये अपना विरामावस्था जो प्रारंभ में ये विरामावस्था में है, इतना एक्सटर्नल फोर्स लगाया जाए कि इसका पोजीशन इम्बैलेंस हो और यहाँ से मूव करना शुरू करे।
समझे? तो फोर्स कैसा फोर्स लगाना होगा वह ऑब्जेक्ट को डिस्प्लेस कराने के लिए? एक्सटर्नल इम्बैलेंस फोर्स। ध्यान रखें, कोई भी ऑब्जेक्ट पे यदि आप केवल फोर्स लगा दें तो ज़रूरी नहीं कि वो डिस्प्लेस हो जाएगा, अपना ओरिजिनल पोजीशन छोड़ दे, ये ज़रूरी नहीं है। मान लीजिए एक दीवार है, दीवार पे हम जाके बल लगा दें, थोड़ा सा बल, तो दीवार डिस्प्लेस नहीं हो जाएगा। तो यहाँ कहने का मतलब ये हुआ कि एक्सटर्नल अनबैलेंस फोर्स लगाना होगा और ये अनबैलेंस फोर्स का जो मैग्नीट्यूड होगा वो कितना होना चाहिए, देख लीजिए इससे ज़्यादा होना चाहिए या कम से कम इतना होना चाहिए, तब इसका इनर्शिया टूटेगा और ये अपना विरामावस्था से आगे निकलेगा। तो ये एक बात हो गया कि ऑब्जेक्ट का इनर्शिया का टूटना ज़रूरी है। जो ये स्टेट ऑफ रेस्ट में था, इसका स्टेट ऑफ रेस्ट को हटाना होगा। उसके लिए क्या किया गया, एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया गया। और वो एक्सटर्नल फोर्स इसे क्या करता है, <clears throat> compel करता है, मजबूर करता है ये डिस्प्लेस होने के लिए। तो मान लीजिए कि एफ फोर्स लगाया गया, तब इस ऑब्जेक्ट का इनर्शिया टूटता है और ये आ, ये डिस्प्लेस हुआ। डिस्प्लेस कहाँ हुआ, हम कंसीडर कर लेते हैं कि ये डिस्प्लेस होकर के अब ये ऑब्जेक्ट कुछ यहाँ पहुँच गया इस प्लेस पे। हाँ, तो से इट कि पहले यहाँ था तो इस पोजीशन पर, यहाँ का पोजीशन नाम दे दें बी। तब इस फोर्स के कारण इस ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट ए से बी तक हुआ। डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है, डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन किधर दिया जाता है, initial point to final, initial position से फाइनल पोजीशन की तरफ। ये हो गया डिस्प्लेसमेंट। और ए से बी तक का ये डिस्प्लेसमेंट हम मान लेते हैं कितना, एस। चूँकि डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है इसलिए ऊपर में एरो दे करके चलते हैं। वेक्टर किसे कहते हैं? वैसे फिजिकल क्वांटिटीज़ को वेक्टर कहते हैं जिन फिजिकल क्वांटिटीज़ का मैग्नीट्यूड हो, डायरेक्शंस हो और वेक्टर अलजेब्रा के नियमों का पालन करे, जैसे triangle law of vector addition. अच्छा, <clears throat> तो ये इसका डिस्प्लेसमेंट हो गया यहाँ से यहाँ तक। तो हम क्या कह सकते हैं इस प्रकार के, एक्चुअली फोर्स भी वेक्टर क्वांटिटी, तो हम क्या कह सकते हैं कि इस ऑब्जेक्ट को ए से बी तक डिस्प्लेस किसने कराया, इस एक्सटर्नल अनबैलेंस फोर्स ने डिस्प्लेस कराया। तो यहाँ पर ये डिस्प्लेस होने का काम हो रहा है, ए से बी तक डिस्प्लेसमेंट हुआ, डिस्प्लेसमेंट किसने कराया, इस फोर्स ने। तो इस ये फोर्स काम कर रहा है, तो हम लोग क्या कहेंगे कि यहाँ वर्क हो रहा है या वर्क किया जा रहा है, ये हो किसके कारण रहा है, इस फोर्स के कारण। तो हम लोग कह सकते हैं इस प्रकार कि वर्क डन या work is said to be done वर्क होना या वर्क करना कब कहा जाएगा? जब किसी ऑब्जेक्ट पर लगने वाला बल उस ऑब्जेक्ट को उसके ओरिजिनल पोजीशन से डिस्प्लेस करा सके, तब कहेंगे कि इस फोर्स ने वर्क किया। यानी कि वर्क वाले कॉन्सेप्ट में क्या-क्या चीज़ें निकल करके आता है। एक आता है कि फोर्स का लगना जरूरी है, और दूसरा बात क्या निकल करके आया, एक फोर्स, और ये फोर्स किस तरह से बताए ना, और दूसरा बात निकल करके आया डिस्प्लेसमेंट। ये दो चीज़ें। और ये वर्क कौन कर रहा है? ये वर्क जो कर रहा है सो इस फोर्स ने वर्क किया, ठीक। तो ये वर्क में शामिल क्या-क्या है? पहली नज़र में वर्क में शामिल आप लोग देख रहे हैं कि फोर्स का लगना जरूरी है और ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेस होना जरूरी है, तब हम कहेंगे कि इस फोर्स ने वर्क किया। अब इसके अलग-अलग कंडीशंस में आए, समझ लीजिए। पहला कंडीशन, अच्छा दो कंडीशंस पर खासकर डिस्कस करेंगे। जब ऑब्जेक्ट ए पोजीशन पर था, यहाँ पर था और इस पे बल लगाया गया, तो पहला कंडीशन में समझ लीजिए कि फोर्स यहाँ पर कांस्टेंट है। कांस्टेंट कहने का मतलब इसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है, यानी कि एक बार इस ऑब्जेक्ट पर यदि हम 5 न्यूटन या 10 न्यूटन का फोर्स लगाया जा रहा है यदि इस पर, तो जब तक जहाँ तक डिस्प्लेस हो रहा है वो बल का मैग्नीट्यूड उतना ही कंटिन्यूअसली लगता रहे। यानी कि एक बार आप 10 न्यूटन लगा दिए तो 10 न्यूटन बल ही लगा हुआ होना चाहिए इस पर। मतलब कि एक कंडीशन हो जाएगा work done by a constant force. अच्छा, दूसरा सिचुएशन में क्या अलग-अलग पढ़ना है अभी इस स्टेज पर आपको, तो दूसरा कंडीशन में क्या होगा कि ये फोर्स हम जो अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर वो फोर्स वेरिएबल हो। अभी मान लीजिए कि हमने 10 न्यूटन फोर्स लगाया, 5 सेकंड के बाद 5 न्यूटन कर दें, अगला 3 सेकंड के बाद हो सकता है 10 न्यूटन कर दें या 15 न्यूटन कर दें। तो उस समय वर्क मेजर करना है ना, कि वो वेरिएबल फोर्स के द्वारा वर्क मेजर करना और कांस्टेंट फोर्स के द्वारा वर्क मेजर करना, दो चीज़ें हम लोग अलग-अलग से ये दोनों कंडीशन डिटेल से देखेंगे। तो आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं work done by constant force. ठीक, तो वर्क का होना या वर्क करना ये फोर्स पर निर्भर करता है, बिना बल लगाए वर्क नहीं होगा, नहीं हो सकता। अब ये वर्क दोनों कंडीशन में देखिए, पहला कंडीशन में हम लोग क्या देखेंगे, work done by a constant force.
तो कांस्टेंट फोर्स कहने का मतलब है कि ऑब्जेक्ट जब तक डिस्प्लेस हो रहा था तब तक फोर्स का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है। इस समय हम उस कांस्टेंट फोर्स के द्वारा किया गया वर्क का मैग्नीट्यूड मेजर करेंगे। हाँ, तो ले लेते हैं एक ऑब्जेक्ट कंसीडर करें, एक ऑब्जेक्ट कंसीडर कर लिए, सतह पर है, हाँ ए पॉइंट पर है, ये प्रारंभ में ये जो था सो अपना ओरिजिनल पोजीशन पर है, और इसे मान लें कि डिस्प्लेस करा करके ले आना है इस बी पॉइंट तक। हाँ, और डिस्प्लेसमेंट का direction A to B and इसको हम डिनोट कर रहे हैं किससे, वेक्टर एस से। इस वेक्टर एस में ये डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन बता रहा है ए से बी, और केवल एस लिखेंगे तो वो मैग्नीट्यूड होगा पाँच मीटर या दस मीटर जो हो। और ऐसा भी ज़रूरी नहीं कि हमेशा बल इधर से ही लगे, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। हाँ, तो यहाँ पर ले लेते हैं कि मान लीजिए कि ये फोर्स इस दिशा से लग रहा है इस ऑब्जेक्ट पर, यहाँ वेक्टर दिया हुआ, यानी इस फोर्स में दो चीज़ें हैं, इसका मैग्नीट्यूड भी है, इसका डायरेक्शन भी है। मैग्नीट्यूड में पाँच न्यूटन, दस न्यूटन, बीस न्यूटन, पचास न्यूटन जो भी होगा। और इसका डायरेक्शन कहने का क्या मतलब हुआ कि किसी एक एक्सिस से, चाहे एक्स एक्सिस से या वाई एक्सिस से या किसी डिफाइंड टर्म से, कि वो कितना एंगल पर वो लग रहा है, एक्ट कर रहा है कितना एंगल से। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि एक्स एक्सिस से या जिस डायरेक्शन में हमें डिस्प्लेस कराना है या ऑब्जेक्ट को जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेस होना है उससे थीटा एंगल पर फोर्स लग रहा है। हाँ, थीटा एंगल पर फोर्स लग रहा है। तो और ये अनबैलेंस फोर्स है, इतना ये फोर्स का मैग्नीट्यूड है कि इसका इनर्शिया को तोड़ के इसे डिस्प्लेस करा सके। तब वर्क के लिए, वर्क मेजर करने के लिए वर्क डन बराबर दो इंपॉर्टेंट इसके जो मेजरमेंट में जो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं वो है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। ये दो फैक्टर हो गया, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट। ठीक, तो वर्क को डब्ल्यू से डिनोट करते हैं और ये डिस्प्लेसमेंट यहाँ देख रहे हैं, ये मैग्नीट्यूड लेना है, यहाँ फोर्स का मैग्नीट्यूड लेंगे, डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड लेंगे, तो डिस्प्लेसमेंट हो गया एस। लेकिन जब फोर्स का बारी आया, यहाँ कितना बल लग रहा है, तो फोर्स देखिए इस डायरेक्शन में लग रहा है थीटा एंगल पर, फोर्स तो थीटा एंगल पर है, तो यहाँ एफ हम तब लेते जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों एक डायरेक्शन में होता, तब हम इस फोर्स एफ लेते।
इस कंडीशन में ये एफ जो है, क्योंकि वेक्टर्स को, वेक्टर क्वांटिटीज़ के साथ क्या होता है, यदि किसी एक पार्टिकुलर एक्सिस को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं, यानी कि वो केवल एक्स एक्सिस पर ना हो या एक्स डैश पर ना हो या केवल वाई या वाई डैश पर ना हो या जेड और जेड डैश पर ना हो या दो एक्सिस के बीच में हो, बीचों बीच ना भी हो, बीच में कहीं हो, समझे। जैसे कि आप इसे किनारे समझ लीजिए, मान लीजिए कि एक्स एक्सिस ये वाई एक्सिस है, और यदि कोई फोर्स इस डायरेक्शन में है एक्स एक्सिस में तो वो तो डिफाइंड है, बड़ी आसानी से हम समझ लेंगे कि वो एक्स एक्सिस की तरफ काम कर रहा है। और यदि वाई एक्सिस की तरफ दिया रहे थर्टी न्यूटन और हमको वाई एक्सिस में ही जरूरी है तो वो थर्टी न्यूटन यूज कर लेंगे, ठीक। लेकिन यदि कोई फोर्स दे दे कि एक्स एक्सिस से, अच्छा ये फोर्स वेक्टर में है, इसका मैग्नीट्यूड हो गया एफ, और ये एक्स एक्सिस से मान लीजिए कि कोई एक एंगल आप कंसीडर कर लें कि ये थीटा एंगल पर है, ये फोर्स जो काम कर रहा है वो एक्स एक्सिस से थीटा एंगल पर है। अब हम देखेंगे कि इस ये, ये इस फोर्स का कितना कंपोनेंट एक्स एक्सिस में काम करेगा और इस फोर्स का कितना कंपोनेंट इधर काम करेगा। तो इसे हम वेक्टर में इसे इसके कंपोनेंट्स में रिजॉल्व करके हम लोग वेक्टर्स में पढ़े हैं। तो ये जो एफ है वो अपने कंपोनेंट्स में रिजॉल्व होगा, तो इधर आएगा इसका अलोंग एक्स एक्सिस आ गया एफ बेस एक्स, और अलोंग वाई एक्सिस लीजिएगा तो फोर्स का ये हो गया वह कंपोनेंट जो वाई एक्सिस की तरफ है, हाँ ये हो गया एफ वाई, और यदि ये एफ एक्स बेस एक्स है तो ये भी है एफ बेस एक्स। क्लियर। तो हमको देखना क्या है कि ये जो फोर्स का मैग्नीट्यूड है और ये डायरेक्शन है एक्स एक्सिस से, इसका मैग्नीट्यूड और ये डायरेक्शन, तो ये मैग्नीट्यूड का कितना पार्ट एक्स एक्सिस की तरफ एक्ट करेगा और कितना पार्ट वाई एक्सिस की तरफ एक्ट करेगा, सो देखना है। तो चूंकि इस साइड पे ये एंगल थीटा बन रहा है तो इधर आएगा इसका क्या, कॉस कंपोनेंट या horizontal component of this force. तो इस फोर्स का एक्स एक्सिस में जो कंपोनेंट है वो कितना हो जाएगा, एफ कॉस थीटा, हम निकाल लेंगे। एफ मैग्नीट्यूड दिया हुआ रहेगा दस बीस पचास कोई भी न्यूटन में दिया रहेगा, कॉस थीटा, थीटा का वैल्यू तीस साठ कुछ रहे। एफ वाई ये निकल करके आएगा एफ साइन थीटा, ये वेक्टर चैप्टर में आप लोग पढ़ चुके हैं। हम्म, तो कहने का मतलब हुआ कि ये फोर्स देखिए, यदि एक्स ये किसी एक एक्सिस में यही थीटा यहाँ कॉस थीटा क्यों लिए हैं, क्योंकि इस बे इस साइड पे एंगल बना है तो ये बेस कहलाया, बेस में कॉस थीटा है, हाँ, और ये परपेंडिकुलर है तो इस परपेंडिकुलर में साइन थीटा आएगा, तो ये हो गया आपका क्या, एफ साइन थीटा।
क्लियर। लेकिन यदि यहाँ थीटा होता तो ये साइड बेस कहलाता, तब इधर आता एफ कॉस थीटा और इधर हो जाता एफ साइन थीटा। ठीक उसी तरह से इस फोर्स को उसके कंपोनेंट में रिजॉल्व कर दीजिए, इस फोर्स को उसके कंपोनेंट में रिजॉल्व कर दें तो इधर हो जाएगा vertical component F base Y equal to हो जाएगा एफ साइन थीटा, और इस डायरेक्शन में इस फोर्स का मैग्नीट्यूड हो जाएगा F base X equal to F cos theta. तो यदि ऑब्जेक्ट को इस डायरेक्शन में डिस्प्लेस कराना है तब तो फोर्स यही डायरेक्शन में लगना होगा, लेकिन फोर्स लग किधर रहा था, थीटा एंगल से यहाँ लग रहा था, लेकिन हमको फो-, इस फोर्स का कौन सा मैग्नीट्यूड चाहिए, एफ कॉस थीटा, जो कि इस डायरेक्शन में लग रहा हो। तो यदि ये एफ कितना काम कर रहा है इस एक्सिस पर, इस ऑब्जेक्ट को डिस्प्लेस कराने में, तो वर्क बराबर फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो फोर्स का कौन सा कंपोनेंट यहाँ लेना है जो डिस्प्लेस कराने में काम कर रहा है, तो ये कंपोनेंट तो हम लोग लेंगे एफ कॉस थीटा। तो इस प्रकार ये वर्क इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ एस कॉस थीटा, जहाँ पर एफ क्या है, magnitude of this force, S क्या है, यहाँ का डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड पाँच मीटर दस मीटर जो भी हो, कॉस बताता है कि ये फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों सेम एक्सिस का है, थीटा बताता है कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दो वेक्टर हैं, ये दो वेक्टर के दोनों के दिशा के बीच का एंगल है, यानी जिस डायरेक्शन में फोर्स काम कर रहा होगा और जिधर डिस्प्लेसमेंट हो रहा होगा, ये दोनों के बीच का डायरेक्शन बताएगा ये थीटा, दोनों के बीच का एंगल है, सिंपली बोलिए तो दोनों के बीच का एंगल है। यानी कि थीटा क्या हो गया, angle between force and displacement. तो ये हम जो देख रहे हैं, work done by a constant force is equal to product of, देखिए तीन टर्म्स, एक लगने वाला फोर्स का मैग्नीट्यूड, जितना डिस्प्लेस हुआ ऑब्जेक्ट उसका मैग्नीट्यूड, फिर ये दोनों के बीच का कॉस एंगल, ये सॉल्व करेंगे तब निकल जाएगा कि इस कांस्टेंट फोर्स ने कितना वर्क किया। सो अब बात आता है कि ये थीटा, थीटा देखिए वर्क डिपेंड किस पे किस पे कर रहा है, वर्क डिपेंड कर रहा है, देखिए वर्क डिपेंड कर रहा है एक तो फोर्स पे, फोर्स के मैग्नीट्यूड पे, फिर कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ उसके मैग्नीट्यूड पे, और फिर कितना एंगल लग रहा है, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच एंगल कितना है उस पर निर्भर करता है। तो स्टूडेंट्स वर्क जीरो कब होगा, सोचिए वर्क जीरो कब होगा, जब फोर्स जीरो होगा, यानी कि ऑब्जेक्ट पे फोर्स ही ना लगाया जाए, जब फोर्स ही ना लगाएँ तो वर्क जीरो। दूसरा कंडीशन, जब फोर्स लगा भी रहे हैं और वहाँ डिस्प्लेसमेंट ही ना हो, तब भी वर्क जीरो। और यदि फोर्स लगा भी रहे हैं और कितना एंगल पे लगा रहे हैं, यदि 90 डिग्री पर लगा रहे हैं, कॉस 90 बराबर जीरो होगा। तो ये तीन कंडीशंस आप देख सकते हैं। वर्क जीरो कब होगा? जब फोर्स का मैग्नीट्यूड जीरो हो, डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड जीरो हो और इस टर्म का वैल्यू जीरो हो। इस टर्म का वैल्यू जीरो होने का मतलब क्या, कॉस में जीरो कब होता है? जब थीटा इक्वल टू 90 डिग्री। आगे हम देखेंगे कि ये कंडीशंस कैसे प्रभावित करता है वर्क को। तो ये कुल मिलाकर के हो गया कि work done by a constant force. Formula क्या निकल करके आया? वर्क डन बराबर एफ एस कॉस थीटा। चूंकि वेक्टर्स तो इसके पहले हम लोग पढ़ चुके हैं, वर्क स्केलर क्वांटिटी है, लेकिन देखिए आता है हमारे पास एफ इक्वल टू ये sorry W equal to F S cos theta. Work तो स्केलर क्वांटिटी है, इसका कोई स्पेसिफाइड डायरेक्शन नहीं है, है ना। ये डिस्प्लेसमेंट हम लोग देखते हैं कि किधर डिस्प्लेस हो रहा है ऑब्जेक्ट, वर्क मेजर करते हैं, उसका मैग्नीट्यूड निकालते हैं। तो ये थीटा जो है ये दो वेक्टर के बीच का एंगल है, तो हम लोग वर्क को चाहें तो वेक्टर नोटेशन में ऐसे डिनोट कर सकते हैं, vector F dot vector S. तो हम लोग वेक्टर्स में पढ़े हैं कि जब दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट किया जाता है, जैसे कोई वेक्टर ए है कोई वेक्टर बी है, ये दोनों का डॉट प्रोडक्ट यानी कि ये मेथड है, दो वेक्टर्स को ऐसे गुना किया जा रहा है कि जहां पर रिजल्ट जो आएगा क्या आएगा, एक स्केलर आएगा। हाँ, और इसका, इसको सॉल्व करेंगे तो ऐसे सॉल्व करते हैं, ए का मैग्नीट्यूड इंटू बी का मैग्नीट्यूड इंटू कॉस थीटा, या सिंपली ऐसे लिखते हैं हम लोग ए बी कॉस थीटा, जहां पर ये ए क्या है, इस ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड, बी क्या है, इस बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड, और कॉस थीटा, कॉस बताता है कि ए और बी दोनों वेक्टर सेम एक्सिस पर सेम लाइन में होना चाहिए, और थीटा हो गया दोनों के बीच का एंगल, यदि कोई एंगल बनता है तो मतलब दोनों का वह कंपोनेंट लेना होगा जो सेम लाइन में आता है। तो यहाँ पर उसी तरह से देखिए एफ डॉट एस देख रहे हैं, तो यदि इसे हम इस वेक्टर नोटेशन को तोड़े तो कैसे लिखाएगा यहाँ पर, जैसे यहाँ ए का मैग्नीट्यूड लिखे हैं उसी तरह एफ का मैग्नीट्यूड लिखेंगे, बी का मैग्नीट्यूड लिखे हैं यहाँ पर, उसी तरह यहाँ एस का मैग्नीट्यूड लिखेंगे, फिर दोनों के बीच का कॉस एंगल, यहाँ भी देखिए दोनों के बीच का कॉस एंगल। तो यहाँ से यदि हम डिफाइन करें वर्क को तो क्या लिख सकते हैं, डॉट प्रोडक्ट ऑफ, प्रोडक्ट मतलब क्या, दो क्वांटिटी यहाँ गुना हो रहा है इसलिए डॉट प्रोडक्ट ऑफ, और डॉट प्रोडक्ट यानी कि एक मेथड है वेक्टर्स को गुना करने का। वेक्टर्स को दो तरीके से मल्टीप्लाई करते हैं, दो वेक्टर्स को दो तरीके से मल्टीप्लाई करते हैं, वेक्टर्स में आप लोग पढ़े होंगे। एक हो गया डॉट प्रोडक्ट जो स्केलर रिजल्ट देता है, और दूसरा होता है क्रॉस प्रोडक्ट या वेक्टर प्रोडक्ट, इस प्रोडक्ट का रिजल्ट वेक्टर होता है।
तो डॉट प्रोडक्ट ऑफ किसका किसका वर्क को हम लोग कह सकते हैं कि dot product of force and displacement के बराबर होगा वर्क डन, या इसे हम कह सकते हैं scalar product of, scalar product of force and displacement. तो ये ओवरऑल क्या हो गया कि work done by a constant force. Work done by a constant force के लिए हम यदि कैलकुलेट करें तो फॉर्मूला क्या है, work equal to F S cos theta. अब डिफरेंट एंगल्स पे वर्क का नेचर चेक करिए, है ना, कि डिफरेंट एंगल्स पर हम देखेंगे कि यानी कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट यदि अलग-अलग एंगल पर हैं तो वर्क का क्या नेचर होगा, वर्क कब मैक्सिमम होगा कब मिनिमम होगा, वो चीज़ें देखिए। तो नेचर ऑफ वर्क डन, सबसे पहला कंडीशन आप ले लें theta equal to zero degree, जहां पर ये थीटा क्या था, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच का angle. Theta equal to zero degree लेने का क्या मतलब हुआ कि ये फोर्स और डिस्प्लेसमेंट ये दोनों सेम डायरेक्शन में है, दोनों सेम डायरेक्शन में है, तब होगा थीटा इक्वल टू जीरो। या फिर ऐसे कह सकते हैं कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट पैरेलल है, हाँ, तो theta equal to zero degree बनेगा फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच का एंगल। और जब जीरो डिग्री होगा तो इस केस में वर्क निकालने जाएंगे तो वर्क इक्वल टू क्या हो गया, F S cos zero degree, theta के जगह में जीरो डिग्री पुट करा तो ये निकल करके आएगा एफ एस और कॉस जीरो डिग्री का वैल्यू वन, तो ये निकल करके आया एफ एस। यानी कि किसी ऑब्जेक्ट पे एक्सटर्नल अनबैलेंस फोर्स अप्लाई किया गया, ऑब्जेक्ट डिस्प्लेस हो रहा है लगाए गए बल के दिशा में ही, तब वहां पर वर्क जो होगा सो पॉजिटिव होगा। पहला बात पॉजिटिव वर्क डन कहेंगे। दूसरा बात, यही कंडीशन में सबसे ज़्यादा वर्क होगा। किस कंडीशन में सबसे ज़्यादा वर्क होगा? जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक ही दिशा में हैं तब मैक्सिमम वर्क डन होगा। तो ये देख लीजिए, तो वर्क यदि मैक्सिमम होना है तो फोर्स के दिशा में डिस्प्लेसमेंट हो या वही दिशा में बल लगाया जाए जिस दिशा में ऑब्जेक्ट को डिस्प्लेस करना है। ढेर सारे एग्जाम्पल आप ले सकते हैं। तो एग्जाम्पल में देखिए क्या क्या है। सो जीरो डिग्री के कंडीशन में सबसे पहला एग्जाम्पल, कोई भी ऑब्जेक्ट अर्थ सरफेस के कुछ ऊंचाई पर है, उसको यदि फ्रीली फॉल कर दिया जाए, छोड़ दिया जाए, तो ग्रेविटी उसे अट्रैक्ट करता है, अर्थ उसे ग्रेविटी से अट्रैक्ट करती है। तो work done by the gravity, earth उस ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगा के उसे नीचे खींच रही है, तो यहाँ पर work done by the gravity, gravity ने जो वर्क किया वो वर्क यहाँ क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। दूसरा और भी एग्जाम्पल है स्ट्रेचिंग फोर्स। किसी ऑब्जेक्ट को आप मान लीजिए कि कोई, अ, स्प्रिंग है, उसे आप यदि स्ट्रेच करा रहे हैं तो आप जिस दिशा में बल लगा रहे हैं देखिए वही दिशा में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। तो जिस दिशा में यदि आप फोर्स लगा रहे हैं वही दिशा में यदि डिस्प्लेसमेंट हुआ तो वर्क क्या कहलाएगा, positive work. Tug of war देखे होंगे, रस्सी खींचा तानी में इधर से भी लोग खींच रहा है और इस दिशा में भी खींच रहा है, दोनों तरफ के लोग खींच रहा है। अब एक टीम ज़्यादा बल लगा दे और दूसरा टीम कम बल लगाए तो एक टीम जीतेगी। जो टीम ज़्यादा बल लगाई वह जीतेगी, डिस्प्लेसमेंट उधर होगा, जिस दिशा में बल लगा रहा था वही दिशा में डिस्प्लेसमेंट होगा। यानी कि work done by the winning team in the tug of war, ये वर्क पॉजिटिव हो जाएगा, जीतने वाली टीम का वर्क यहाँ पर पॉजिटिव हो गया। तो ये सारे एग्जाम्पल हो गए किसका, पॉजिटिव वर्क डन का, या जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच का एंगल जीरो डिग्री हो। दूसरा परिस्थिति में बच्चों हम लोग देखते हैं जब थीटा इक्वल टू 90 डिग्री हो। थीटा इक्वल टू 90 डिग्री कहने का क्या मतलब हुआ? थीटा इक्वल टू 90 डिग्री कहने का मतलब हुआ कि जिस दिशा में आप फोर्स लगा रहे हैं और जिस दिशा में आप डिस्प्लेसमेंट कराना चाह रहे थे वो दोनों परपेंडिकुलर है। यानी कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट यदि परपेंडिकुलर है तब इस फोर्स ने कितना काम किया सो हम कैलकुलेट करेंगे। एक्चुअली में यहाँ पर जो वर्क देख रहे हैं इस फोर्स का वर्क है। हाँ, तो वर्क का formula F S cos theta, और थीटा के जगह हम कितना 90 डिग्री, तो ये हो जाएगा एफ एस और कॉस 90 का वैल्यू जीरो, तो वर्क डन जीरो। तो जीरो वर्क का कंडीशन कब होगा? जीरो वर्क का कंडीशन चाहे फोर्स जीरो हो, चाहे डिस्प्लेसमेंट जीरो हो, या फोर्स और डिस्प्लेसमेंट परपेंडिकुलर हो। कहने का मतलब है कि यदि डिस्प्लेस इस दिशा में कराना चाह रहे हैं तो इस दिशा में बल लगा दें तो ये बल काम करेगा, तो इधर डिस्प्लेस नहीं करा पाएगा। इसका ये कहने का मतलब हुआ work done by this force is zero. जैसे कि मान लीजिए, अ, कि एकदम 90 डिग्री वाले एग्जाम्पल लीजिए कि मान लीजिए कि कोई लेबर है या कोई मजदूर है जो, या कोई भी इंसान है को अपने सर पे एक बोझ लिया हुआ है, एक सर पे एक बोझ लिया हुआ है, तो बोझ पे अर्थ जो फोर्स लगाती है वो नीचे की तरफ, वह उसका वेट हो गया। अब ये इस इंसान उसको सर पे रखे हुए तो इसलिए ये बल लगा रहा है ऊपर की तरफ, ये बल लगा रहा है ऊपर की तरफ, और ये इंसान इधर मूव कर रहा है, है ना। तो ये बल जो ऊपर लगा रहा है और फिर ये इधर डिस्प्लेस हो रहा है, तो ऊपर लगने वाला बल का इधर कोई काम नहीं है, मतलब डिस्प्लेस इधर हो रहा है और बल किधर लगाया, ऊपर की तरफ। तो ऊपर की तरफ लगने वाले बल का इस डायरेक्शन में कोई रोल नहीं है, यानी कि work done by this force in displacing the man into this direction is zero, इसका वर्क डन इस दिशा में जीरो हो गया। हाँ, ये एग्जाम्पल है। या सर्कुलर मोशन में, सर्कुलर मोशन में कोई भी पार्टिकल मान लीजिए कि सर्कुलर ट्रैक पे कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है, तो यहाँ भी उसका वर्क डन क्या होगा, जीरो होगा। एक तो डिस्प्लेसमेंट जीरो, जहाँ से चल के आया वहाँ जीरो, है ना। तो ये चीज़ें हैं। <clears throat> तीसरा कंडीशन लेंगे यदि हम थीटा इक्वल टू 180 डिग्री का, theta equal to 180 degree, 180 degree कब होगा, जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एग्जैक्टली अपोजिट डायरेक्शन में हो। जब अप्लाइड एक्सटर्नल फोर्स और ऑब्जेक्ट में हो रहा डिस्प्लेसमेंट दोनों एग्जैक्ट अपोजिट डायरेक्शन में हो, एंटी पैरेलल भी कहेंगे। हाँ, एंटी पैरेलल कह सकते हैं, एग्जैक्ट अपोजिट डायरेक्शन में है दोनों। जैसे कि फोर्स इस दिशा में लग रहा हो और डिस्प्लेसमेंट इस दिशा में, हाँ डिस्प्लेसमेंट, तो यहाँ पर वर्क डन जो होगा निगेटिव होगा। निगेटिव क्यों होगा, फॉर्मूला पे आइए, work done by a constant force is the product of force displacement और कॉस थीटा। तो ये फोर्स डिस्प्लेसमेंट और cos 180 degree, cos 180 degree, cos 180 degree का वैल्यू माइनस वन, तो ये हो जाएगा माइनस एफ एस, यानी निगेटिव वर्क। तो यहाँ पर इस फोर्स ने, ये फोर्स ने जो वर्क किया वो निगेटिव वर्क कहेंगे। Work done by this force is negative. जैसे कि हम ग्रेविटी के अगेंस्ट काम करें, अर्थ किसी ऑब्जेक्ट को नीचे खींचती है और उस ऑब्जेक्ट को ऊपर ले जाएं, तो हम ले जा रहे हैं जिस दिशा में हमको ले जाना है, डिस्प्लेस कराना है, उस दिशा में बल लगाएं, तो मेरे द्वारा जो हम काम कर रहे हैं यहाँ पर मेरा फोर्स का वर्क हो गया पॉजिटिव, लेकिन ग्रेविटी के अगेंस्ट ग्रेविटी का फोर्स नीचे लग रहा है और ऑब्जेक्ट ऊपर डिस्प्लेस हो रहा है, तो हम क्या कहेंगे, work done अगेंस्ट द ग्रेविटी, या फिर वर्क डन, जैसे कि ऐसे समझिए कि ये ऑब्जेक्ट है अर्थ सरफेस से ऊपर है, इसको यदि कोई एक्सटर्नल फोर्स लगा के ऊपर ले जा रहा है तो इस फोर्स के द्वारा किया गया वर्क डन पॉजिटिव होगा, लेकिन ग्रेविटी तो नीचे लग रहा है, तो यहाँ पर ग्रेविटी के द्वारा किया गया वर्क जो होगा सो निगेटिव होगा। या ब्रेकिंग फोर्स, ब्रेकिंग फोर्स या फ्रिक्शन फोर्स, ये सब के द्वारा जो वर्क होता है वो वर्क निगेटिव होता है। या टग ऑफ वार का एग्जाम्पल मैं कहीं डिस्कस कर रहा था। टग ऑफ वार में क्या है कि इधर से कुछ लोग खींच रहे हैं, इधर से भी कुछ लोग बल लगा रहे हैं। विनिंग टीम के द्वारा किया गया काम पॉजिटिव होगा और जो टीम हार गई उस टीम का वर्क क्या होगा, निगेटिव होगा। क्यों हो गया इस तरह से? क्योंकि जो टीम हार गई वो बल इस दिशा में लगा रही है, जो टीम जीत गई वो इस तरफ लगा रही है, और जीता हुआ टीम ज़्यादा बल लगाया तो डिस्प्लेसमेंट इस दिशा में हो गया, और हारा हुआ टीम का बल इस दिशा में लग रहा था और डिस्प्लेसमेंट इस दिशा में हो गया। देखिए एग्जैक्टली अपोजिट डायरेक्शन में। तो ओवरऑल ये था कि जब किसी ऑब्जेक्ट पे एक्सटर्नल इम्बैलेंस फोर्स का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है और वह फोर्स ऑब्जेक्ट को उसके ओरिजिनल पोजीशन से डिस्प्लेस करा रहा है, तब हम वर्क डन कैसे कैलकुलेट करेंगे। सो इसके आगे के वीडियो में हम देखेंगे वर्क के डिफरेंट यूनिट्स। तो आज इतना ही रहेगा। Thank you.